हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। अपन पहला चैप्टर पढ़ रहे थे, पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट कर लिया पहले चैप्टर की। आज अपन इसके एग्जाम्पल लेके आए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, चार एग्जाम्पल इस क्लास में अपन कंप्लीट करने वाले हैं। अगर आपने एक्सरसाइज नहीं देखी है, ऑल क्वेश्चंस नहीं देखे हैं, तो इस क्लास के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से प्रत्येक क्लास को आप देख सकते हैं। आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, पास में लगी जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक क्लास का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। जो यहाँ पे बेसिकली नॉर्मल बताने वाला प्रश्न है वो मैं यहीं पे बता दूँ इसी पीडीएफ में, और जिनको हल करवाना है, जिनका सॉल्यूशन हमें करना है, वो अपन एक वाइट पेज पे अलग कर लेंगे, जैसे कि अपन हमेशा करते आ रहे हैं। तो चलिएगा पूरा सिलेबस कवर करेंगे, निःशुल्क रहेगा पूरा सिलेबस। पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथन सत्य है या असत्य है, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। आपको बताना है ये बात ट्रू है या फॉल्स है, और इसका रीजन भी आपको वेरीफाई करना बताना है। पहला है इसका, प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृत संख्या होती है। पूर्ण संख्या में जीरो शामिल होता है। पूर्ण संख्याएं जिसको अपन होल नंबर से लिखते हैं, आ, वे संख्याएं जो जीरो से शुरू होके एक, जीरो से शुरू होके एक, दो, तीन इस प्रकार से चलती रहती है, वो पूर्ण संख्याएं होती है। और प्राकृत संख्याएं होती है एक से शुरू, एक, दो, तीन, चार इस प्रकार से। तो प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृत संख्या हो सकती है। क्या जीरो भी एक प्राकृत संख्या है क्या, ये बताइए? नहीं। तो यहाँ पे जो बात दे रखी है वो क्या हो जाएगी, असत्य हो जाएगी। यहाँ पे क्या क्या लिखोगे आप, असत्य लिखोगे। जैसा कि इसने आंसर भी दे रखा है, असत्य बात है, क्योंकि शून्य एक पूर्ण संख्या है परंतु प्राकृत संख्या नहीं है। Is that clear? दूसरा है, प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होता है। प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होता है। जैसे पूर्णांक आ गया आपके पास में, प्लस माइनस में भी चलेगा, नंबर है वो क्या चलेगा, प्लस माइनस में चलेगा। या अपन कहें कि प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होता है। प्रत्येक संख्या को अपन p बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। जैसे एक है, एक को अपन एक बटा एक के रूप लिख सकते हैं। दो है, दो को दो बटा एक के रूप में लिख सकते हैं। जीरो है, जीरो को भी जीरो बटा एक के रूप में लिख सकते हैं। परिमेय संख्याएं वे संख्याएं होती है जिनको अपन p बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जो बात दे रखी है वो एकदम सही है, सत्य है, क्योंकि प्रत्येक पूर्णांक m को m बटा एक के रूप में लिखा जा सकता है और इसलिए यह एक परिमेय संख्या होगी। प्रत्येक नंबर को p बटा क्यू के रूप में लिखा जा सकता है।
नेक्स्ट है, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक होती है। प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक होती है। जैसे परिमेय संख्या तो आपके पास में दो बटा तीन है, दो बटा तीन एक परिमेय संख्या है, क्या यह पूर्णांक है, इंटीजर है क्या? नहीं, ये पूर्णांक नंबर नहीं है, ये पूर्ण नंबर नहीं है, ये अधूरा नंबर हो गया, ये पूर्ण नंबर नहीं है। जैसे कि सात बटे चार है, ये भी एक परिमेय संख्या है जबकि ये पूर्ण संख्या नहीं है। एक एक परिमेय संख्या है जबकि ये पूर्ण संख्या है। पांच एक परिमेय संख्या है जो कि एक पूर्ण संख्या है। सात एक परिमेय संख्या है जबकि ये पूर्ण संख्या है। ये तो है, लेकिन ये भी परिमेय संख्याएं हैं। जैसे आपने लिख दिया आ, चार बटे तीन, कुछ भी लिख सकते हैं, एक बटा दो, ये सारी की सारी परिमेय संख्याएं हैं, सारी परिमेय संख्याएं हैं। इसको अपन पी बटा क्यू के रूप में, जो संख्याएं पी बटा क्यू के रूप में लिखी गई है वो परिमेय संख्याएं हैं, जिस जबकि ये पूर्ण संख्याएं नहीं हो सकती। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, असत्य है क्योंकि तीन बटा पांच एक पूर्णांक नहीं है, यानी एक पूर्ण संख्या नहीं है, एक पूर्णांक नहीं है, एक इंटीजर नहीं है। तो आप यहाँ पे क्या कहेंगे, तीसरे को असत्य कह देंगे, तीसरे को असत्य कह देंगे। इज दैट क्लियर? समझ में आया क्या बात? और ये इंट्रोडक्शन मैंने पढ़ाया था उस टाइम सब कुछ आपको क्लियर कर दिया था कि पूर्ण संख्याएं कौन सी होती है, परिमेय संख्याएं कौन सी होती है, अपरिमेय संख्याएं कौन सी होती है, प्राकृत संख्याएं कौन सी, सारी डेफिनेशन बताई गई है। आप अच्छे से जाके इंट्रोडक्शन जरूर देखें। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। आपका एग्जाम्पल नंबर सेकंड आ जाता है इसमें। एक मिनट, एक मिनट रुकना भाई, ये बीच में, हाँ ठीक है, चल गया। अब ये देखो दूसरा एग्जाम्पल आपके पास में है, एक और दो के बीच में पांच परिमेय संख्याएं लिखी। ऐसे क्वेश्चंस मैंने करवाए थे। एक और दो के बीच में कितनी लेके आनी है, पांच लेके आनी है। पांच लेके आनी है तो इसमें एक जोड़ दो, पांच प्लस में एक कितना हो गया, छः। छः एलसीएम ले लेंगे इसका, क्या लेंगे, छः एलसीएम ले लेंगे। दू, दूसरे एग्जाम्पल का सॉल्यूशन करेंगे, एक और दो के बीच में निकालना है तो आपको पांच परिमेय संख्याएं लेके आनी है। पांच प्लस में एक जोड़ के आपने कितना कर दिया, छह कर दिया। अब आपको क्या करना है, ऐसी संख्या लीजिए जिसमें छह का भाग देने से एक तो एक आ जाए और एक आ जाए दो, तो छह में छह का भाग दे दें तो एक आ जाता है। तो लिखेंगे यहाँ पे छह बटा छह इज इक्वल टू एक, वह आप लिखेंगे बारह बटे छह इज इक्वल टू दो। तो इन दोनों के बीच में छह बटा छह और बारह बटे छह के बीच में पांच परिमेय संख्याएं होंगी। लिखेंगे अतः अतः एक व दो के बीच के बीच पांच परिमेय संख्या परिमेय संख्या इज इक्वल टू कितनी हो जाएगी, छः बटा छः से बड़ी सात बटे छः, आठ बटे छः, नौ बटे छः, छः अभी सोलह नहीं है, नौ बटे छः, दस बटे छः, दस बटे छः के बाद में आ जाएगा ग्यारह बटे छः। ये पांच परिमेय संख्याएं हैं जो कि एक और दो के बीच में विद्यमान है। इसके बाद में चलते हैं अपन नेक्स्ट एग्जाम्पल पे। एग्जाम्पल नंबर आपके पास में प्राप्त हो जाता है, ये पहली एक्सरसाइज के एग्जाम्पल हो गए हैं। इसके बाद में आपको अभी तीसरा एग्जाम्पल आपके सामने आ जाता है कि संख्या रेखा पे रूट दो का स्थान निर्धारण को निरूपित कीजिए। ये आपको निरूपित करना है, तो रूट दो का करना है, रूट तीन का, रूट चार का, रूट पाँच का, रूट छः का, इसी प्रकार से कर सकते हैं। चलेगा, रूट दो का सबसे इजी है। सबसे पहले आप एक संख्या रेखा खींचेंगे। एग्जाम्पल नंबर तीसरे का सॉल्यूशन कर रहे हैं। सबसे पहले आप एक संख्या रेखा खींचेंगे इस प्रकार से, इस पे यहाँ पे जीरो होगा, ये एक इकाई का होगा, ये दो इकाई का, ये तीन इकाई का। इसी प्रकार से इधर चलेगा माइनस का एक, ये चलेगा माइनस के दो। तो आपको क्या करना है, एक सेंटीमीटर पॉजिटिव की तरफ एक सेंटीमीटर लेंगे, ले लिया। इस पे आप 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, एक सेंटीमीटर पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, या आप डी की सहायता से यहां पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। इस प्रकार से स्केल की सहायता से बनाओगे तो इस प्रकार से हो जाएगा, पहला 60 का, दूसरा 120 का, और फिर इन दोनों के बीच में 90 का, और ये हो जाएगा। इस पे आपको दूरी लेनी है कितनी, एक सेंटीमीटर। तो मान लेते हैं एक सेंटीमीटर की जो दूरी है वो यहाँ तक आ जाती है। ये जो लाइन रेड कलर की है वो एक सेंटीमीटर है। ये बिंदु आपने ले लिया ओ, आ, ये मान लेते हैं ओ बिंदु है, ये आपके पास में ए बिंदु है, ये मान लेते हैं बिंदु बी आएगा, और ये ओ से लेके बी तक जो दूरी आएगी ना वो रूट दो होगी। क्या होगा, रूट दो होगी। अब आप क्या करेंगे, प्रकार को ओ पे रखेंगे और बी तक ओपन कर लेंगे, बी तक ओपन कर लेंगे, और डैश डैश की सहायता से, डैश डैश की सहायता से इस प्रकार से एक लाइन खींचेंगे, डैश डैश इस प्रकार से आएगा।
ये जो दूरी आ गई ना, यहाँ पे जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा, ध्यान रखना। ये जो बिंदु आ गया, ये बिंदु आ गया सी, यहाँ से लिखोगे ओ सी बराबर रूट दो, या आप कह सकते हैं ओ बी बराबर रूट दो। ये वैल्यूज यहाँ पे आएगी। आप प्रकार को ओ पे रखोगे, बी तक पेंसिल जाएगी, फिर इस पे जो नंबर लाइन है उस पे एक चाप काट दोगे। ये कितने का होगा, रूट दो का होगा, रूट दो का होगा। इसी प्रकार से अगर आपको रूट तीन लेना है तो फिर बिंदु बी पे 90 डिग्री का एंगल बना के इस प्रकार से एक लाइन खींचोगे, यहाँ पे एक सेंटीमीटर लोगे, ओ को आप क्या करोगे, ये बिंदु जो आपके पास में डी बिंदु आएगा डी तक मिला दोगे। फिर आपको क्या करना है, ये जो वैल्यूज़ हैं वो आपकी रूट तीन होगी, ये एक सेंटीमीटर है, ये भी एक सेंटीमीटर है, ये भी आपका एक सेंटीमीटर है, ठीक है। फिर यहाँ से ओपन करके एक चाप काटोगे, वो इस प्रकार से होगा, यहाँ पे आ जाएगा। इसी प्रकार से रूट चार, रूट पाँच आगे भी कर सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पे ओनली फॉर रूट दो बनाना है, तो ये रूट तीन वाला आप इरेज भी कर सकते हैं, ये बनाने की आपको आवश्यकता ही नहीं है। Is that clear? हाँ, ये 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 लाइन आएगी बस, ये जो बिंदु बी है, ये बिंदु सी है, बना बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार से बनेगा। संख्या रेखा पे आपको निरूपित करना था। इसके बाद में एग्जाम्पल नंबर आ जाता है आपके पास में चार। वास्तविक संख्या रेखा पे रूट तीन का निर्धारण कीजिए, जबकि मैंने करवा दिया है, लेकिन फिर भी एक बार फिर दोबारा मैं करवा देता हूँ। एग्जाम्पल नंबर चार को दोबारा थोड़ा और समझ में आ जाएगा, दोनों ही साथ में हो जाएंगे। एग्जाम्पल नंबर चार में सबसे पहले आप क्या खींचोगे, एक संख्या रेखा खींचोगे, संख्या रेखा नंबर लाइन खींच लिया, इस पे ये ज़ीरो वाला बिंदु हो गया, ये आपका एक, ये आपका दो, इधर चलेगा माइनस एक, ये आ जाएगा माइनस के दो। अब आपको पॉजिटिव दिशा में ए एक सेंटीमीटर की दूरी लेनी है और एक सेंटीमीटर की दूरी लेंगे वो बिंदु आ जाएगा पी। पी पे आपको 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए आप या तो कंपास की सहायता से करें या आप डी की सहायता से कर सकते हैं। ये एक सेंटीमीटर होगा, यहाँ से मान लेते हैं ये बिंदु क्यू आएगा, ये भी एक सेंटीमीटर है, ये भी एक सेंटीमीटर है, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल है। आप ओ को क्यू से मिला दोगे, ओ को क्यू से मिलाओगे तो ये आपके पास में रूट दो प्राप्त होगा। अब आपको क्या करना है, अब आप करेंगे कि बिंदु क्यू पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, 90 डिग्री का आप एंगल बनाएंगे क्यू पे, यहाँ पे ये जो एंगल बनेगा ये एक सेंटीमीटर है। आप क्या करेंगे, ओ को ओ को इस बिंदु से मिला देंगे आर बिंदु से। आर ये कितना है आपके पास में, रूट तीन है। अब आप प्रकार को ओ पे रख के आर तक ओपन करोगे और ओपन करके एक डैश डैश लाइन खींच दोगे, एक डैश डैश लाइन खींच दोगे। ये जो डैश डैश लाइन आएगी ये एस बिंदु हो गया, ये ओ बिंदु है। तो यहाँ पे लिखोगे ओ आर बराबर ओ एस बराबर रूट तीन, ये रिजल्ट आएगा। क्या आपके समझ में आया? कोई दिक्कत है क्या बताओ? यहाँ पे 90 डिग्री, यहाँ पे 90 डिग्री आएगा। अब आपको रूट चार लेना है, रूट पाँच लेना है, तो आगे इस प्रकार से बिंदु आर पे एक सेंटीमीटर का एक लंब रेखाखंड खींचोगे, फिर इसको एस बिंदु तक मिलाओगे। आगे आगे एस बिंदु ले लेना, यहाँ पे हमने एस ले लिया है, आगे टी ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से आपको ये प्रक्रिया करनी है बार बार। वैसे क्वेश्चन में सब कुछ क्लियरली आपको समझाया गया है। ये हमने चार एग्जाम्पल कंप्लीट किए हैं। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर सभी स्टूडेंट करेंगे। चलेगा, आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।